मैं कौसिक कुमार आप सभी के अपने यूटूब चैनल कौसिक जीए से कैनवी पर स्वागत करता हूँ इस वीडियो में जीके के टॉप 200 भी वी आई प्रसनों को देखने वाले हैं आप अपने स्क्रीन पर जितने भी बुक्स देख रहे हैं उन सभी बुक्स से most important प्रसनों को लिया गया है previous year के एक्जाम को देखते हुए उन सभी topic को cover किया गया है जिससे बार-बार प्रसन पूछे जाते हैं कम समय में तयारी करके एक्जाम निकालना है तो previous year के उन topic को cover करना होगा जिससे बार-बार प्रस्ण पूछे जाते हैं नहीं तो G के अनन्त है आप आगे रठते जाएंगे और पीछे भूलते जाएंगे तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं पहला प्रस्ण है संबीधान सभाने राष्ट गान कब अपनाया ओप्शन है आपका आंसर हो जाएगा संबीधान सभाने 24 जनबरी 1950 को परदान की थी अगला प्रस्ण है सूरे से प्रिथवी तक पहुँचने में प्रकास को कितना समय लगता है ओप्शन यह है आठ गंटा 20 सेकेंड आठ मिनट 20 सेकेंड आठ सेकेंड और 20 सेकेंड अंसर हो जाएगा ओप्शन नमर B आठ मिनट 20 सेकेंड सूरे से प्रिथवी तक पहुँचने में प्रकास को लगबग 500 सेकेंड का समय लगता है जो आठ मिनट 20 सेकेंड के बड़ावर है नेक्स्ट अगला प्रस्ने सर्बोदे और भूदान आंदोलन से कौन सम्बंध है किसका सम्बंध है ओप्शन A है आचारे नरेंदर दे B है जी के कोखले C है एम जी रनाडे और T है अचारे बिनोबा भावे आपका अंसर हो जाएगा ओप्शन नमर D अचारे बिनोबा भावे का सम्बंध सर्बोदे और भूदान आंदोलन से है सर्बोदे और भूदान आंदोलन से अचारे बिनोबा भावे सम्बंध थे इन्होंने भूदान आंदोलन 18 अप्रेल 1951 को आंध प्रदेश के पोचम पल्ली से प्रागम्भ किया था अगला प्रस्न है संसत के दोनों सदनों में से किसी एक सदन में नियूंतम कितने सदस्य होने अनिवार है जिससे सदन की कारवाही चलती रहे तो नियूंतम कम से कम कितना सदस्य होना चाहिए जिससे कारवाही चले कितना है कुल सदस्य का कम से कम दसमा भाग option नमर आपका D right हो जाएगा अगला प्रस्न है काले बन पाए जाते हैं option E है France, B है Germany, C है चेकोसलोबाकिया और D है रुमानिया तो काले बन पाए जाते हैं जर्मनी में option नमर आपका B right हो जाएगा देखिए कि काले बन ब्लैक फोरेस्ट जर्मनी इस्थित एक परवत स्रिंखला है इसकी सर्वच चोटी फिल्ड वर्ग है यूरोप की परसिद डिन्यू नदी यहां से उद्गमित होती है आप ब्याख्या को भी अपने ध्यान में रखिएगा अगला परसिद निम्न में से किसको लाल गरह कहा जाता है तो लाल गरह कहा जाता है आपका उप्सन नमर सी हो जाएगा मंगल को किसे कहा जाता है मंगल करह को सुर्षे दूरी के करम में चोटा तथा अकार की द्रिष्टी से सात्मा अस्थान मंगल करह का है इसकी छबी लाल रंग जैसी दिखती है इसलिए इसे लाल ग्रह कहा जाता है अगला परसने नीली करांती ब्लू रिवल्यूशन संबंधित है तो नीली करांती का संबंध है उप्सन नम्बर ए मचली उत्पादन से किसे मचली उतपादन से नेली करांती का संबंद मचली उतपादन से है चबकि स्वेत करांती का संबंद दुगद उतपादन से है पिली करांती का संबंद देख सकते हैं तिलहन उतपादन से है और हरित करांती का संबंद खाद्यान उतपादन से है इस सारा भी भी आई है पेडी करांती और यहां पे हरित करांती यह सभी याद रखेगा आप नेक्स्ट अगला परसने भारत में किस राज्य को धान का कटोड़ा कहते हैं ओप्सन ए केरल, वी करनाटक, सी आंधर परदेश और डी तमिलनाडू तो धान का कटोड़ा कहा जाता है आंधर परदेश को, ऑप्सन नम्मर आपका C रैट हो जाएगा उपर युग तराज्यों में से आंधर परदेश को भारत का धान का कटोड़ा कहा जाता है यहां की फसल का 77 परतीसत से अधिक चाबल की पैदावार होती है निक्स्ट वास्तुकार माना जाता है अहमद लाहोरी को उस्ताद अहमद लाहोरी अप्सन नमर ए आपका राइट हो जाएगा ताज महल भारत के आगरा सहर में इस्तित एक बिस्व धरोहर मकवड़ा है इसका निर्मान मुगल समराट साजहा ने अपनी पतनी मुम ताज महल की याद में करवाया था ताज महल के वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहोरी थे कौन थे उस्ताद अहमद लाहोरी अगला प्रस् समाप्त हुआ था तो नमक सत्यागर समाप्त हुआ था ओफ्सन नमर ए राइट हो जाएगा दांडी में कहां पे दांडी में ब्याख्या देख लिए महात्मा गांधी 12 मार्च 1930 को साबरमति आश्रम से 78 सहयोगियों के साथ पैदल चलकल 24 दिनों में लगभग 390 किलोमेटर की प्यात्राकर दांडी गुजरात के नौसारी जिले में इस्थित पहुंचे जहां 6 अपरेल 1930 को उन्होंने नमक कानून भंग कर सब इने अभग्या आंदोलन का आरंभी किया नेक्स्ट अगला परस ने प्रित्वी कितनी पुरानी है इसका निर्धारन किस परकार किया जाता है तो प्रित्वी कितनी पुरानी है इसका निर्धारन किया जाता है रेडियो मैट्रिक काल निर्धारन से किस से रेडियो मैट्रिक काल निर्धारन से नेक्स्ट है डोल्टरम कटिबंध इस्थित है कहां पर तो भूमध रेखा के निकट डोल्टरम कटिबंध भूमध रेखा के दोनों तरब 5 डिगरी उत्री वर 5 डिगरी दक्षनी अक्षांसों के बीच पाय जाता है यह निम्न बायुदा बालत छेतर होता है जहां परचलित पवने सांतर आती है अगला परसने सुरी की उर्जा का सुरूत किस परकिरिया में नहित है तो सुरी की उर्जा का सुरूत नहित है नावकिये संलेयन परकिरिया से इससे नाविकिये सनलयन परकिरिया से ब्याख्या आपके सामने है नाविकिये अभिकिरियाओं के दो भाग नाविकिये बिखंडन तथा नाविकिये सनलयन में बाटा जा सकता है जहां नाविकिये बिखंडन अभिकिरिया में एक भारी नाभिक दो या दो से अधिक भागों में तुटता है वही नाविकी संलयन अभीकिदिया में दो छोटे नाविक आपस में संलयत होकर एक भारी नाविक का निर्वान करते हैं तारों से मुक्त होने वाली उर्जा उस्मा और परकास का कारण क्या है नाविकी संलयन है और आपको पता होना चाहिए कि सूरी भी क्या है एक तारा है तारों में 1-1.5 करोड केलविन तापमान पर हेड्रोजन के परमानू आपस में सलेथ होकर हिलियम का निर्मान करते हैं नेक्ष्ट अगला परस ने सूरी की बाहतम परत को कहते हैं तो सुरि की बाहतम परत को क्या कहा जाता है तो इसी कहा जाता है आपका ऑप्षिन नम्मर राइट हो जाएगा C Corona क्या कहा जाता है कुरोना देख सकते हैं कि सुरि की सता का तापमान छे डिगरी नहीं यहांपी 1000,000,002C सुरी के धरातल से उपर बॉल्ब मंडल को तीन भागों में माटा गया है प्रकास मंडल वर्ण मंडल और कुरोना विभाजित किया गया है संबहनिये स्रिंकला की स्थिति अर्थात सुरी के धरातल को प्रकास मंडल कहते हैं वर्ण मंडल सुरी का बायू मंडल है तथा प्रकास मंडल के उपर एक आवरन के रूप में फैला है जिसे कुरोना सुरी के आयुमदल का सबसे बाहरी आवरन है जो वर्ण मंडल के उपर पाया जाता है इसका बिस्तार कई मिलियन किलोमेटर तक किलोमेटर तक पाया जाता है अगला परस ने सूरी की प्रिष्टिय तापमान आका गया है, तो सूरी का प्रिष्टिय तापमान आका गया है, हमने भी बताया था डिटेल में कि 6000 डिग्री सिल्सियस, नेक्स्ट अगला परस ने सूरी की प्रिष्टिय से लगबग दूरी, मिलियन किलोमेटर में कितनी है, तो लगबग है लगबग यहां पे 150 मिलियन किलोमेटर में आपका आ जाएगा जो आपका परफेक्ट है वो है सुरी की पृत्वी से लगबग दूरी 149.6 मिलियन किलोमेटर है अता निकटम सही उत्तर बिकल्प यह होगा अगला परस ने पृत्वी के नजदीक कौन सा तारा है तो पृत्वी के सबसे नजदीक तारा है वो है कौन सुरी अप्सन नम्बर ए आपका राइट हो जाएगा पृत्वी के सरबादिक निकट सुरी तारा है सौर मंडल के बाहर पृत्वी के सबसे निकटम तारे का नाम है प्रॉक्सिमा सेंचूरी यहनि सुरी के बाद जो सबसे निकटम तारा है वो कौन है प्रॉक्सिमा सेंचूरी नेक यानि किर्सिय और डी है वन उन्मुलन तो चिपको आंदुलन का संबंध है वन उन्मुलन से आप्सन नमर डी आपका राइट हो जाएगा देख सकते हैं सुन्दर लाल बहुगुना द्वारा चलाये गया चिपको आंदुलन बन संग्रक्षन से संबंधित है आप इसका ब्याख्या 100% ध्यान में रखिएगा क्योंकि सभी प्रस्ण उससे रिलेटेड भी महतपुर्ण है नेक्स्ट है चंदन के पेरों के लिए किस प्रकार का जंगल उपरयुक्त है तो चंदन के पेरों के लिए जो उपरयूक्त जंगल है वो है उस्टन कटी बंदिये पर्नपाती बन सर्बाधिक उपरयूक्त है चंदन के पेर भारत के करनाटा कराजे में पर्मखरोप से क्या होता है पाई जाता है अगला परस्ट अगला प्रस्ने भारत में पर्थम जैम मंडल रिजर्व की अस्थापना कहां होई थी तो भारत में पर्थम जैम मंडल रिजर्व की अस्थापना होई थी नीलगिरी चेतर में कहां होई थी नीलगिरी चेतर में आप्सन नमर ए राइट हो जाएगा भारत में पर्थम जैम मंडल डिजर उनी सो च्यासी स्वी में दक्षिनी पस्चमी घाट तमिलनाडू करनाटक केरल में सुखत रूप से नीलगिरी चेतर में अस्थापित किया गया इसका कुल चेतर फल 5520 किलोमेटर है इस चेतर में मुकुर्थी बांदीपूर नगर होल वायनाड नेशनल पार्क इस्थित है अगला प्रस्थ अगला प्रस्थ ने भारत में पिली करांथी का संबन्द है तो हमने पिछले कोस्चन में बताया था पिली करांथी का संबन्द त तिलहन उत्पादन से, ओप्सन नमर B, राइट हो जाएगा, नीली करांती का समद मचली उत्पादन से है, जबकि स्वेट करांती का समद दुगद उत्पादन से है, पिली करांती का समद तिलहन उत्पादन से है, और हरित करांती का समद खाध्यान उत्पादन से है, नेक्स् उप्पा उपर युक्त कल्प में दिये गए जलपरपातों में से सरबाधिक उचा जलपरपात जो गर्स उप्पा जलपरपात है इसकी उचाई दो सत तिरपन मीटर है या परपात करनाटक राजी के सीमोगा जिला में सराबती नदी पर इस्तित है उलेकन यह है कि भारत का सासक के सासनकाल में हुआ था तो दिल्ली में पुराना किला का निर्मान हुआ था हुमायू के सासनकाल में आपका सी राइट हो जाएगा दिल्ली में पुराना किला का निर्मान हुमायू द्वारा 1533 से 1538 के मद्ध करवाया गया था सीर सा द्वारा दिल्ली पर अधिकार कर करने के बाद इस किले में कई असमारकों का निर्मान करवाया गया इस किले का नाम सेरगट कर दिया गया था अगला प्रसने दिल्ली का जामा मस्जिद किस सदी में पनाई गी थी दिल्ली के जामा मस्जिद 17 सदी में बनाई गी थी जामा मस्जिद दिल्ली के लाल के लिए के बाहर उंचे चबूतरे परिस्थित इसके तीन परवेश्दवार हैं जिनमें पूर्वी परवेश्दवार से बादसा नमाज पढ़ने आया करता था तथा अन्य दो परवेश्दवारों से उत्री और दक्षिनी से समाने परजा आय करती थी नेक्स्ट अगला परस ने गांदी जी ने भारत में अपनी राजनेति गती बीदियों को का प्रारम कहां से किया था तो उन्होंने यह प्रारम भी किया था चमपारन से ओप्सन नम्र डी आपका स्राइट हो जाएगा महात्मा गांदी ने भारत में सत्यागरा आंदुलन की सुरुवात बिहार के चमपारन आंदुलन बरस 1917 से की थी इस आंदुलन ने से ही गांदी जी ने भारती राजनेति में क्या किया प्रविस किया था नेक्स्ट है भारत में बीवी का मकबरा कहां पर इस्तित है तो बीवी का मकबरा इस्तित है औरंगाबाद में आफसर नमर B राइट हो जाएगा भारत में बीवी का मकबरा महराश्ट राजी के औरंगाबाद में अबस्तित है इस मकबरे का निर्मान मुगल बाद सा औरंगजेव द्वारा अपनी पत्नी की दिल रास बानो बेगम रबिया उद्दौरानी जिसका नाम था कि याद में 17 सताब्दी में करवाया गया था इसे ताज महल की पुच्छर नकल भी माना जाता है ऐसी मानने था है कि इस मकबरे का निर्मान औरंगजेव के सासनकाल में उसके पुत्र आजमसा की निर्देशन में संपन हुआ था नेक्स्ट अगला प्रस ने भारत छोरवा अंदोलन 1942 में किस महीने में सुरू हुआ तो भारत छोरवा अंदोलन शुरू हुआ था अगस्त में किस महीने में अगस्त में ऑफ्शन नमबर सी राइट हो जाएगा अब याख्या देख लिजी कृप्स मिशन निर्देशन की विपलता ने अंतत भारत छोरवा अंदोलन को जन दिया साथ अगस्त निस्सो बियालिस को बंबई के अतिहासि ग्वालियर टैंक में आखिल भारतिये कॉंग्रिस कमिटी की वारसिक बैठक जिसकी अध्यक्षता अभुलकलाम आजाद ने की थी जिसमें बरधा प्रस्ताव यानि भारत छोरो की पुष्टी हुई 8 अगस्त उनिस्सो बियालिस को प्रस्ताव सुईकार कर लिया गया और 9 अगस्त उनिस्सो बियालिस को भारत छोरो अंदोलन आरंब हुआ अगला प्रस ने कैबिनेट मीशन भारत आया था तो कैबिनेट मीशन कब भारत आया था तो आपका आप्सेन नमर हो जाएगा D. कॉपनेट मीशन 1946 में भारत आया था लाड पैन्थिक लॉरेंस के नित्रित में मार्च 1946 में कैबिनेट मीशन भारत आया था इसके अन्य दो सदे से थे अगला प्रस ने सुवास चंदर बोस किसी हराकर पार्टी के अध्यक्च चूने गए थे तो सुवास चंदर बोस किसे हराय थे तो सुवास चंदर बोस द्वारा हराय गया था पट्टावी सीता रमिया को किसे हराय गया था पट्टावी सीता रमिया को option नमर आपका B right हो जाएगा तिरपोडी में जनबरी 1949 में सुबास चनबोश ने गांधी जी समर्थित पट्टाबी सी तरमिया को हरा कर कॉंग्रिस पर्टी के अध्यक्ष का चुनाब जीता लेकिन गांधी जी के असायोग कारण अपरेल 1949 में उन्होंने कॉंग्रिस का ध्यक्ष पट्ट से त्याप पतर दे दिया इसके बाद राजिंदर परशाद को कॉंग्रिस का ध्यक्ष बनाया गया अगला प्रस्ण है किस आंदोलन को हिंदू और मुसल्मानों दोनों का समर्थन मिला था तो हिंदू और मुसल्मानों का समर्थन मिला था असायोग आंदोलन को किसे असायोग आंदोलन को ब्याक्या देख लीजे आप खिलाफत आंदुले 920 और आसायोग आंदुले 920 से 22 में हिंदो और मुसलमानों दोनों का समर्थन मिला था इस संदर में एंचीसन की टिपनी उलेखनी यह है इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदों से भीरा नहीं पाए इसी संदर में गांदी जी ने कहा था हिंदो और मुसलमानों की एक्ता के एक ऐसे अपसर के रूप में देखा है जो सौ बर्सों में भी पुना प्रस्तुत नहीं होगा अगला प्रस ने चौरी चौरा कांड के बाद गांदी जी ने अस्तकित कर दिया तो चौरी चौरा कांड के बाद गांदी जी ने किसे अस्तकित कर दिया तो असायोग आंदोलन को अस्तकित कर दिया और सी राइट हो जाएगा कह रहा है कि चौरी चौरा कांड 5 फरबर 1922 के बाद गांदी जी ने असायोग आंदोलन को क्या कर दिया अस्तकित कर दिया अगला प्रस ने 222 महानमंदी किस वर्स आई तो 222 महानमंदी आई बर्स 1929 में ओफ्सन नमर B राइट हो जाएगा देख सकते हैं 222 महानमंदी की अबदी उनी विभीने देशों में अलग अलग है परन्तु इसकी सुरुवात बर्स 1929 से 32 मानी जाती है नेक्स्ट अगला प्रस ने उत्पादन के कारण कितने हों तो उत्पादन के कुल कारण है कितने 4 कितने है चार उत्पादन के 4 कारण होते हैं ये कारण है भूमी, स्रम, पुंजी एवं उदंबिर्ती यह चारोद पादन के परात्मिक कारण है बरतमान में पाचमिक कारण के रूप में संगटन यानी organisation को भी माना जाता है प्रति ब्यक्ति आये बराबर होती है तो प्रति ब्यक्ति आये बराबर होती है राश्टी आये बटा देश की कुल जनसेंच्चा संख्या क्या हो जाएगी राष्टी यह बाई देश की कुल संख्या जन संख्या ऑफ्षन नमर यह आपका राइट हो जाएगा नेक्स्ट अगला है राष्टी यह आए क्या है तो राष्टी यह आए क्या है तो यहां है आपसर नमर ए राइट हो जाएगा आपका एक बर्स में किसी देश में उत्पादित सभी बस्तू ततस्यवाओं का धन मुल्य नेक्स्ट देख सकते हैं राष्टियाई एक बर्स में किसी देश में उत्पादित सभी अंतरी बस्तू तता सिवाओं का मौद्रिक मुल्य होता है इसमें बीदेशों से अर्जिस सुध्याई भी सामिल होती है मारसल के अनुसार किसी देश की स्रम में मंपुंजी उस देश की प्रकृतिक संसादनों के साथ मिलकर प्रतिवस कुछ भौतिक बस्तू का उत्पादन करता है जिसमें सेवाई भी सामिल होती है इसी करण बजार मुल्य को राष्टियाई कहते हैं अगला प्रशन मिनी माता रोग किसके द्वारा पानी के परदूसन से होता है तो मिनी माता रोग होता है किस से पारद यानि पारद के अधिकता के करण देखे पारे की भी साक्तसा से मिनी माता नामक रोग होता है सर पर्थम बर्स 1956 में जपान के मीनी मादा सहर में इस रुक का पता चला था यह तंत्र का तंत्र को प्रभावित करता है अगला परस ने पुरुस में मरकरी बिसाक्तता से कौन सा रुख होता है तो कौन सारव होता है अभी ही बताये हमने मीनी माट option number c राइट हो जाएगा next अकला प्रसने निम्लेकेद में से किस की उपस्तिती के कारण गिरगीट रंग बदलते हैं तो गिरगीट जो है रंग बदलते हैं वर्ण की लवक के उपस्तिती के कारण ब्याक्या देख लीजिए आप गिर्गिट के उपरी त्वचा पारदर्सी होती है जिसके नीचे 20S को सिकाओ के परते होती है जिनकी वर्णिनी लवक, वर्णिकी लवक कहा जाता है इनके उपस्तित के कारण गिर्गिट रंग बदलता रहता है Next अगला परशने एक कीट कितने पैर होते हैं तो एक कीट के कुल 6 पैर होते है और दी राइट हो जाएगा Next व्याक्या देख सकते हैं जीब बैग्यानिकों के अमसर जीब जगत में सबसे आधिक संख्या कीट हो की है यह और्थो पोड़ संक्या दरगताते हैं इनमें 3 जोरी अर्था 6 पैर होता है अगला परशने एंटिवाटिक क्या है तो एंटिवाटिक क्या है यह है और परशन नमर बी राइट हो जाएगा किसी सुक्षन जीब द्वारा संसले सी तरह सायन जो अनसुक्षन जीबों से क्या करता है हमारी रक्षा करता है अगला परशने परती रक्षन तक्निक का विकास किसने किया था तो परती रक्षन तक्निक का विकास किया था एडवर्ड जेनर के द्वारा किसके द्वारा किया गया था इन्टोनी वान लिवेंट हॉक नेक्स्ट दुग्ध सरकरा है तो दुग्ध में कौन सा सरकरा पाया जाता है तो आप सभी को पता ही होगा कि पाया जाता है लेक्टोज नेक्स्ट अगला प्रशने किस नदी में मचलियों का ना होना किसका सुचक है तो किसी नदी में मचलियों का ना होना किसका है परदूसन के सुचक है नेक्स्ट नदी तालाबों में अत्यदिक परदूसन के कारण इनमें मचलियों का जीवन संभब नहीं है इसलिए यदि किसी नदी में मचलियां नहीं है तो इस बात का सुचक है कि उसमें परदूसर के छित्र मौजूद है अगला परदूसन गाजर का रंग किसकी मौझूदिय के कारण ऐसा होता है तो गाजर का रंग जो लाल होता है हो कैरिटिन की मौझूदिय कारण होता है नेक्स्ट बांस एक तरह की है तो बांस एक तरह का घास है घास के सरेवी में रखा गया है अगला प्रस्न है गेहूं के पौधे का बनस्पतिक नाम क्या है तो गेहूं के पौधे का बनस्पतिक नाम है त्रिटीकम स्टीवं क्या हो जाएगा अप्सन नमर्बी हो जाएगा ट्रिटीकम स्टीवं गिहों के पौधे का बानसपतिक नाम नाम ट्रिटीकम स्टीवं है या गरेमनी या पोईसी कुल का एक बीज पत्त dependent पौधा है नेक्स्ट अगला प्रस्न है जरे मिटी से जल तथा डाइस का अबसोषन करती है तो जरे मिटी से किसका जल जरे मिटी से जल तथा आपसेन नमर ए रईत हो जाएगा खानिज का अबसोषन करती है next जरे बीज में इस्तित भूरन के मुलांकुर से विक्सित होती है इनके सिर्ष पर एक टूपी जैसे संग्रक्चना पाई जाती है जिसे मुल्गूप कहते हैं जरे मिट्टी से जलता था खनीज का अफसोसन करता है अगला परिशने टिक्का रोग निमलकित मैं से किस फसल से संबंदित है तो टिक्का रोग का संबंदित मुНगफली से किसोप्सर णमें डी रइट हो जाएगा टिक्का रोग मुंग फली की फचल से संबंधित बीमारी है इसमें पौधे की पत्थियों पर धपे बन जाते हैं यह बीमारी सरकोसोपोरा और परसोनेटा तथा सरकोसपोरा एरेकी डीकोला नामक कबको द्वारा होता है अगला प्रश्ण जब क्या बस्तू पृर्थिपि से चदर्मा पर अस्थान द्रित किया जाता है तो क्या फर्क परता है तो क्या होता है कि इसका इसका द्रवब्मान प्रिश्दूत रहता है ÓPS tal नमर D राइट हो जाएगा Next देख सकते किसी बस्तु का दर्वान स्रवत्र नियत रहता है जबकि उसके भार में परिवर्थन होता है अता जब कोई बस्तु प्रित्वी से चन्रमा पर अस्थांतरित की जाती है तो इसका दर्वान और परिवर्थित रहता है अगला परसन है निमलिकित में से केबल अदिस रासी है तो इसमें अदिस रासी है केबल उर्जा कौन है उर्जा मकिसर क्या है सदिस रासी है जिन रासियों को पुर्णत निरूपित करने के लिए केबल परिमान क्या बसकता होती है दिसा की नहीं उन्हें अदिस रासी कहते हैं जैसे समय चाल दर्विमान कारे उर्जा कौन आवेज तथा आयतन यह सब क्या है अदिस रासी है नेक्स्ट अगला प्रस्ट है फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन सा होता है तो फोटोग्राफी में जो मुख्य रंग होता है लाल नीला हरा अप्सन नमर सी आपका राइट हो जाएगा नेक्स्ट अगला फ्रस ने Water pour囉 में हर टीम में खिलाड़ीय की संख्यां होती है तो Water pourow के हर टीम में खिलाड़ीय की संख्यां कितनी होती है साथ option number A Correct हो जाएगा यहां पर देख लीजी थोड़ा किलाड़ीय की संख्यां किर्केट, फुटबॉल और होकी में किलार्यू किसें कितना होता है, 11 होता है एक टीम में, रगभी फुटबॉल में 15 होता है, बेस बॉल एबं खोखो में 9, नेट बॉल एबं वाटर पॉलो में 7, वॉली बॉल में 6 और वास्केट बॉल में कितना होता है पॉलो में चार होता है और टेनिस और बेडमिंटन में एक या दो होता है नेक्स्ट अगला प्रस्ने थॉमस कप का संबंद किस खिल से है तो थॉमस कप का संबंद है और बेडमिंटन से किसे बेडमिंटन से ब्याक्या देख लिजे पुर्सो की बेडमिंटन परत्युकता की ट्रॉफी थॉमस कप है जबकि उबेर कप का संबंद है महिला टेनिस से अगला प्रस ने भारत का फ्लाइंग सी किसे कहा जाता है तो भारत का फ्लाइंग सी कहा जाता है मिलका सिंग को आप्सन नमर D राइट हो जाएगा अगला प्रस ने निम्लिकेत में से कौन हरियाना हरीकेन के नाम से परसिद है तो हरियाना हरीकेन के नाम से परसिद है अफसन नमर सी कफिल देव प्रूब भारतिय किर्केट खिलारी कफिल देव को हरियाना हरीकेन के नाम से भी जाना जाता था उलेखनी यह है कि इनहीं के नित्रुत में बर्स 1983 में भारती एक क्रिकेट टिम ने पहली बार विसकुप जीता था अगला प्रशने ICC का प्रथम T20 विसकुप प्रतियोगता किस ने जीता था बर्स 2007 में ICC 2020 विसकप कायोजन दक्षिन फिर्का में हुआ था भारत ने फाइनल मुकाबले में पाकिस्तान को पांच रनों से प्राजित किया था नेक्स्ट अगला प्रस्ट ने आगा खां कब निमनलिकेत में से किस खेल से संबंधित है तो आगा खां कब का संबंध है किस से होकी से ओप्सन नमर आपका वी राइट हो जाएगा अगला प्रस्ट देख लिजे आगा खां कब भारत की राष्टी होकी की एक प्रतियों गिता है नहरू ट्रोफी, रंगा स्वामी कप, बेटन कप, अजलान साकप, अबदुल्ला कप, लेडी रतन टाटा ट्रोफी, ध्यान चन ट्रोफी, कप्पू स्वामी ट्रोफी, आधिक होकी की आने महत्पुल ट्रोफिया है तो आप इसे ध्यान में रखिएगा अगला प्रस्न है, बुफाल गैस त्रासदी में उत्सरजित गैस कौन सी थी तो जो गैस उत्सरजिती वो थी, मिथाईल आइसोसाइनाइट कौन थी, मिथाईल आइसोसाइनाइट नेक्स्ट अगला प्रस्न है, आरेभट को कहां से छोड़ा गया था आप्शन है सिरी हरी खोटा मही चांदीपूर इन में से कोई नहीं आपका अंसर हो जाएगा इन में से कोई नहीं देखते हैं कहां से छोड़ा गया था भारत का अंतरिक्ष में प्रछेपित प्रतम उपगरा आरेवट है इसका प्रछेपन ततकालिन सुबियत संग के वालगो ग्राद प्रछेपन के अंदर से कासमोस थिरी एम रोकेट द्वारा 19 सपरिल 1975 को किया गया था नेक्स्ट अगला है फुलर दूप इस्थित है तो फिलर दूप इस्थित है ओप्सन नमर ए राइट हो जाएका उडिसा तट से परे देख लिजे इसका डिटेल फिलर दूप उडिसा तट से परे इस्थित है यह उडिसा बरतमान उडिसा की राजधानी भूबनेशुर से लगभग 150 किलोमेटर दूर भारत की मिसाइल प्रचेपन सुवधा इस दूप पर क्या है इस्थित है नेक्स्ट अगला प्रशन तंजानिया की राजधानी है तो तंजानिया की राजधानी है इसमें से कोई नहीं होगा एंसर तंजानिया की राजधानी है डोडोमा क्या है डो डोमा याद रखेगा डोडोमा नेक्स्ट तंजानिया की राजधानी करेले डोडोमा है जहाँ पर संसत और कुछ सरकारी करेले हैं जबकि दारे सलाम तंजानिया का प्रमुख वाने जिक्स सहर है यहाँ पर अधिकान सरकाडी संस्थाए इस्तित है next अगला है अरुधन्ती राय किस पुस्तक के रचाईता है तो अरुधन्ती राय है the agelabra of infinite justice next the agelabra of infinite justice पुस्तक की रचाईता अरुधन्ती राय है जबकि half a life vs snowfall tooth love and a little malice खुसबंथ सिंग तो था rising sun Michael Christian द्वारा रचित पुस्तक है next अगला प्रस्ने आसुगैस का घटक है तो आसुगैस का घटक है क्लोरोपीक्रीन कौन है क्लोरोपीक्रीन देख लीजे आसुगैस अत्वा आसुगैस एक हथियार के रूप में प्रयोक की जाने वाली गैस है क्लोरोपीक्रीन एक जहरीला रसायन है जिसका रसायनिक सुत्र CCL3NO2 या असुगैस अगला प्रस्ने बायोमंडल में सबसे परचुर अक्रिये गैस कौन सा है तो बायोमंडल में सबसे परचुर अक्रिये गैस है वह है आपका औरगन कौन है औरगन नेक्स्ट रेडाउन को छोड़कर अन्य सभी उतक्रिष्ट गैसे बायोमंडल में पाई जाती है जिसमें औरगन सबसे अधिक मातर में पाई जाती है इसकी खोज रेलेने की थी किसने की थी रेलेने अगला प्रिसने अलमुनियम को सुध किया जा सकता है तो अलमुनियम को सुध किया जाता है बिद्दूत अबघटन के दोरा किसके दोरा बिद्दूत अबघटन के दोरा नेक्स्ट अलमुनियम का संसोधन बिदुत अब घंतली बिधी फूप बिधी द्वारा होता है, इसमें सोडियम, बोरियम और एलमूनियम के फ्लु राइडो का गलित मिश्रन बहुत बिदुत अब घटै का कारे करता है, नेक्स्ट अगला प्रसम ने हीरे का के बड़ावर होता है तो हीरे का एक के बड़ावर होता है 200 mg बड़ावर के बड़ावर next निमलिखित में से किस को पैंसिलों में पर्युक्त किया जाता है तो पैंसिल में पर्युक्त किया जाता है तो जब एक चीटी काटती है, तो फॉर्मिक अमल का रिसाब होता है, उप्सन नमर B, राइट हो जाएगा. चीटीों के काटने पर इनके डंग से निकलने वाले बिस में फॉर्मिक अमल पाये जाता है, जिसके कारण काटे जाने वाले अस्थान पर त्वचा में हलकी जलन होने लगती है, फॉर्मिक अमल एक कमजोर कार्बनिक अमल है, जो प्राकृतिक रूप से मदुमक्खी और मगल सास्को की दरवारी भासा थी, फारसी ओफसन नमर सी, राइट हो जाएगा, मगल सास्को की दरवारी अधवाराज भासा फारसी थी, अकपरद्वारा स्थापित अनुवाद बिभाग में संस्क्रित, अरभी, तुर्की एबम, ग्रिक भासाओ की अनिक खिर्टियों का अनुवाद फार्जी भाजा में किया गया था Next महात्मा गांधी के राजनितिक गुरु कौन थे तो महात्मा गांधी के राजनितिक गुरु थे गुपाल कृष्ण गोखले Option number E right हो जाएगा महात्मा गांधी के राजनितिक गुरु गुफाल कृष्ण गोखले थे नौ जनबर यू निस्व पंद्रा में दक्षी नफिरका से भारत लोटने पर गांदी जी गोखले के संपर्ग में आये और इनके प्रभाब में आकर ही गांदी जी ने स्वेंग को भारत का सक्री राजनितिक से जोरा नेक्स्ट निमलिकित में से कौन जिन्दा पीड के नाम से जाना जाता है तो जिन्दा पीड के नाम से जाना जाता है ओप्सिन नमबर डी औरंग जेब नेक्स्ट और एंग जेब जोस कुछ दूसरे परलागू करना चाहता था जो सब कुछ दूसरे परलागू करना उसका स्वेंग अभ्यास करता था उसके ब्यक्तिकत जीवन का नैतिक अस्थर उचा था तथा वो अपने युक के परचलित पापों से द्रिड़ता पुरभग अलग रहता था इस परकार उसके समकालिन उसे साही तरवेश समझते थे तथा मुसलमान उसे जिन्दा पीर के रूप में मानते थे अगला प्रस ने सत्यागर सब्द का निर्मान किस ने किया था तो सत्यागर सब्द का निर्मान किया था गांधी जी ने किस ने गांधी जी ने मोती मस्जिद आगरा के किले में इस्थित है इसका निर्मान साजहांद्वारक करवाय गया था दिल्ली के लाल किले में इस्थित मोती मस्जिद का निर्मान किस ने करवाय था और अंग जेब ने करवाय था तो दो जगा मोती मस्जिद इस्थित है याद रखेगा एक आगरा में एक दिल्ली के लाल किले में next अगला प्रस ने 20 परसी तकते ताउस निनम्न में से किस मोगल भवन में रखा गया था तो तकते ताउस रखा गया था कहां पर दिल्ली के लाल किले में option नमर किस्मिक रखा गया थे दिल्ली के लाल किलै में डिल्ली के लाल किले में दिवाने आम में इसकी पीछे की दिवार में बन एक कोश्ट में भिस्परसित तक्तिताउस रखा जाता थ अगला प्रश्ण सा जहां का परसित तक्तिताउस 1749 में कौन ले गया तो इसी ले गया कौन तो इसी ले गया फार्सी अक्रामक नादिर साने किसने ले गया फार्सी अक्रामक नादिर साने 1749 में इसे लुटकर क्या कर लिया ले गया देख लिजे फार्सी अक्रामक नादिर सा ने उत्तरकालिन मोगल सासक मुहम्मद सारंगीला के सासनकाल में 1749 में दिल्ली पर आकरवन किया था वो अपने साज सा जहां का परसित तक्ते ताउस भी ले गिया था अगला परसिन किस मुगल वादसा ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली अस्थान्तरित किया तो आगरा से दिल्ली अस्थान्तरित करने वाला मुगल सा सकता कौन सा जहां अपसर नमर C राइट हो जाएगा मुगल वादसा सा जहां ने मुगल समराजी की राजधानी आगरा से दिल्ली अस्थान्तरित कि थी इसने अपने नام पर एक नविन राजधानी सा जहां नावाद कि दिल्ली में नीब डाली नब निर्मित नगर का परमुका करसक लाल खिला के नाम से परसिद महल दुर्ग था अगला प्रस्ट ने कौन से गोल में सम्मिलन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था तो महात्मा गांधी ने भाग लिया था किसमें तो दूतिये कोल में सम्मिलन रंदन में 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चला जिसमें महात्मा गांधी कॉंग्रेस के एक मातर परतिनिधी के रूप में सम्मिलित हुए थे यह सम्मिलन संपर्दाइक समस्या पर विवाद के गारण पूरी तरह असफल रहा दलित लें तब ही मरावमबेट करने दलितों के लिए प्रिथक निरवाचन मंडल की मांगी जिसे गांधी जी नाइस्विकार कर दिया नेक्स्ट अगला प्रस्सनि गांधी इरविन समझोते पर हस्ताक्चर कब हुए तो गांधी इरविन समझोते पर हस्ताक्चर हुए कब 5 मार्च 1931 को गांधी रिबिन समझोते 5 मांच 1931 सबने अब ग्यान धुलन से संबध है इस समझोते की प्रमुख सरते इस प्रकार थी पहला था सरकार द्वारा सभी अध्यादेसों एवं अपुर्ण अभियोगों को मामले को वापस लिया जाए दूसरा था हिंसात्मक कारियों में लिप्ट अभियुक्तों के अत्रित सभी राजनेतिक कैदियों को मुक्त किया जाए तिसरा था कॉंगरिस वा उनके कार्यकरताओं की जबत संपती वापस किया जाए चोटाता समुद्र के किनारे बसने वाले लोगों को नमक बनाने हुआ उसे एकत्रित करने की छूट दिया जाए अगला प्रस ने चित्रकारी किसके सासनकाल के दौरन अपने उच्छतम पर पहुँची तो यहाँ पहुँची थी जहांगीर के सासनकाल में मुगल समराटों में जहांगीर के समय में चित्रकारी अपने उच्छतम अस्तर पर पहुँची थी जहांगीर ने हेरात के चित्रकार अकारी जाके नितृत में आगरा में एक चित्र साला के अस्थापना की थी जहांगीर के समय के पर्मुक चित्रकार थे दौलत मनोहर फारु लग दादा भाई नेरो जी का अपना राजनितिक घुरु मानते थे अगला प्रस्ने कलकत्ता मुंबई मदरास में उच्छ नयायल की अस्थापना किस वर्ष की गई तो या की गई थी 861 में देख लेजिए इसका डेटेल उच्छ नयायल है अधिनियों 861 के तहट लाड कैनि के कारेकाल में 1 जुलाई 1862 को कलगत्ता 14 अगस्त 1862 को बंबी ते तब 15 अगस्त 1862 को मदरास में उच्छ नयायल की अस्थापना की गई नेक्स्ट तुलसी दास ने राम चरित मानस किस के सासन्काल में लिखा अगला प्रस्न है तो ये थे जी के गोखले कौन थे जी के गोखले भारत सेवक समाज सर्वेंट्स ओफ इंडिया सुसाइटी के अस्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने पूने महाराश्ट में 12 जून 1905 में की थी नेश्ट जब इस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादसा अकबर जब इस्ट इंडिया कंपनी का गठन 31 दिसंबर 1620 को रानी एलिजावेद पर्थम के समय हुआ था उस समय भारत का मुगल बादसा अकबर था अगला प्रशने गांदी जी का प्रिये गित बैसनब जन किसने रचा था तो यह न रचा था नरसी महताने आप्सन नमरे यह राइट हो जाएगा गांदी जी का प्रियेगित बैसनब जन तो पैसिद गुजराती कभी नरसी महता द्वारा रचा गया था अगला है रभिना टेगूर को गितानजली डैस का संगर है तक गितानजली कभिताओ का संगर है गितांजली रभिन्ना टेगुर की कभिताओं का संगर है जिसे बर्स 1913 में नुबल पुरसकार प्राप्त हुआ था गितांजली सब्द गीत और अंजली से मिलकर बना है जिसका आर्थे गीतों का उपहार गितांजली मुल्त बाग लाभासा में इस्तित है नेक्स्ट बार में किस नाम से प्रकासित हुआ था या प्रकासित हुआ था भारत भागी बिधाता के नाम से नेक्स्ट रविन्ना टेगुर्द्वर रचित गीत जन गनमन सरवर्थम जनबरी निस सुबार में भारत भागी बिधाता के नाम से क्या हुआ था प्रकासित हुआ था भारत में प्रत्यक्च लोक तंद्र का उदाहरन क्या है तो भारत में प्रत्यक्च लोक तंद्र का उदाहरन है ग्राम सभा क्या उदाहरन है ग्राम सभा नेक्स्ट ग्राम सभा का गठन ग्राम पंचैत के 18 वर्ष से अधिक उम्र के ब्यस्क ब्यक्तियों को मिला कर किया जाता है ग्राम सभा की बैठक में सम्मदित ग्राम सभा की सभी निवासी भाग लेते हैं अथा परतेक्ष लोक तंद्र का या क्या है उदाहरन है अगला प्रश्ण लोक सभाध्यक्ष के बेतन और भत्ति कौन निर्धारित करता है तो लोक सभाध्यक्ष के बेतन और भत्ति निर्धारित किया जाता है संसत द्वारा नेक्ष्ट अनुछे 97 के अनुछा राजसभा के सभापती और उपसभापती को तथलोक सभा के अध्यक्ट तवपाध्यक्ष को ऐसे बेतन बत्तों का जो संसत विधी द्वारा नियती करे संदाय किया जाएगा भारत के उपराश्ठ पती पर महाभियोग अभियोग किसके द्वारा लगाया सकता है तो अभियोग लगाया सकता है राजसभा के द्वारा देख लीजी भारत के उपराश्ट पती पर अभियोग राज्य सभा दोरा लगा जा सकता है बारतिय संबिधान के अनुछेद सरसेट खग के तहत राजिसभा के द्वारों पर राष्ट पती पर महाभ्योग लगाया जा सकता है ऐसा प्रस्ताबलाने से चोदो दिनों के पुरु सूचना देना अबस्सेक है इसके अतरिक्त महाभ्योग के संकल्प को संसेत के समस्त सदस्यो बहुमत से पारित करना होगा अगला प्रशने भारत के राष्ट पती पर महाभ्योग चलाया जा सकता है तो भारत के राष्ट पती पर महाभ्योग चलाया सकता है किसके द्वारा संसेत के द्वारा भारतिय संविधान के अनुच्छ 61 के अनुसर संसर द्वारा राष्ट पती पर महाभियोग का प्रस्ताव लाया जा सकता है महाभियोग की कारेवाहि संसर के किसी सदन में प्रड़रम की जा सकती है ऐसा प्रस्ताव लाने से पुरू 14 दिनों का नोटिस देना आयवेस्यक है इसके अतरिक्त महाभियोग के संकल्ब को संसर के कम से कम 14 सदस्यो द्वारा अस्ताप्छर सहित प्रस्तावित होना चाहिए अगला प्रस्ट संसार में सबसे पहली महिला परधान मंत्रे किस देश की थी तो वो थी स्रिलंगा की किस देश की थी ओप्सन नमर बी राइट हो जाएगा स्रिलंगा की इसका डेटेल देख लिजे संसार की सबसे पहली महिला परधान मंत्रे स्रिलंगा के सिरी मावो भंडार नायके थी वो तीन बार स्रिलंगा की प्रधानमते चुनी गई थी परतम बार 21 जुलाई 1960 से 7 मार्च 1956 तक दूसरी बार 22 मार्च 1922 से 23 जुलाई 1997 तक तिसी बार 1994 से 10 अगस्त 2000 तक अपने पत पर रही इनका जन 17 अपरेल 1916 को तक मिर्टु 10 अक्टूबर 2020 को हुई थी नेक्स्ट निमलेकित में से लोकसभा की परतम महिला अध्यक्ष कौन थी तो लोकसभा की परतम महिला अध्यक्ष थी मीरा कुमार कौन थी मीरा कुमार लोकसभा की परतम महिला अध्यक्ष मीरा कुमार अध्यक्ष पत पर 4 जून 2009 से 4 जून 2014 तक रही जबकि बरतमान में सुमित्र महाजन दूसरी महिला लोकसभा अध्यक्ष है अगला है भारत की आतमा गाउं में निवास करती है या कथन किसका है बरतमान में कौन है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिलला है ये थोड़ा प्रिबियस एर का था भारत की आतमा गाउं में निवास करती है या कथन किसका है तो या कथन है किसका है तो या कथन है गांधी जी का अप्सन निवर डी राइट हो जाएगा देख लिजे महातमा गांधी की सक्ति की विकंद्री करन के परवल पक्षदर थे उन्होंने कहा था कि भारत की आतमा गाउं में निवास करती है नेक्स्ट भारत में कितने मुख्य बंद्रगा है तो ऑफ्सन की हिसाब से तो बार हो जाएगा वैसे बरतमान में भारत में जो मुख्य बंद्रगा की संख्या है देख लेते हैं भारत में पत्तनों का उप्योग प्राचीन काल से हो रहा है तो दापी अंतराश्टी बेपार के परवे जोले पत्तन है अतन नजदी की बिकल्प आपका डी अंसर हो जाएगा नेक्स्ट माजुली संसार का सबसे बड़ा नदिदिप किस राज में इस्तित है तो माजुली इस्तित है किस राज में तो असम में उप्सन नमर बी राइट हो जाएगा भारत के असमपरांद पे ब्रह्मपुत नदिप पर इस्तित माजुली पिसु का सबसे बड़ा नदिदिप है अपरदिन की समस्या सिक्रस्ति स्तिप का बरस निस 14-2008 चौरानवे बरसों के मद्ध तक लगवग 277.43 किलोमेटर छेत्र अपरदित हो चुका है नेक्स्ट कृत्रिम बंदरगा है वो है आपका चिन्नई कौन है चिन्नई नेक्स्ट देख सकते इसका डेटेल चेनने सबसे पुराने पत्तनों में से एक है यह पुर्वी तट पर इस्तित है एक करत्रिम पत्तम है इस पत्तन से पेट्रोलियम और इसके उत्पादू उर्बर को लोह एसक और अन्य समाने बस्तों का बेपार होता है नेक्स्ट अगला प्रस्ण है पंच मढ़ी जीव संग्रक्षन छेत्र कहां इस्तित है तो पंच मढ़ी जीव संग्रक्षन छेत्र मद्य परदेश में इस्तित आप्सन नमर सी राइट हो जाएगा पंच मढ़ी जीव संग्रक्षन छेत्र मद्य परदेश में इस्तित है इसकी अस्थापना जैव संरक्षित छेतर के रूप में बर्स 1999 में की गई यूनिसको द्वारा बर्स 2009 में इसे बायोस्फियर रिजर्व के रूप में सामिल किया गया अगला प्रस्ण है बर्स 2011 की जनगन्ना अंतिम डाटा के अनुसार निम्रिकित में से किस राजे में किस राजे में इस्तिरी और प्रस साक्षर्था में सबसे अधिक अंतराल है जिस राजे में वो है राजस्थान 2011 के जन गन्ना अंतिम डाटा के नुसार उप्रोक्त राज्यों में से राजस्थान राज्य में इस्तिर और फुर्ट साक्षर्ता में सबसे अधिक अंतराल है किस राज्य में महिला साक्षर्ता दर सबसे अधिक है तो महिला सक्षार्तादर सबसे अधिक है केरल राज्य में बिकल्प में दिये गए राज्यों की महिला सक्षार्तादर निम्नुबत है केरल 91.1%, महराश 75.9%, तमिलादू 73.4%, पस्ची मंगल 70.5 सबरी माला निम्लेकित में से किस राज्य में इस्तित है तो सबरी माला इस्तिते केरल राज्य में ओफ्सन नमर C राइट हो जाएगा सबरी बारा केरल के पत्नामा ठीटा जीले में अवस्तित है सबरी माला अथपन देव के मंदिर के लिए परसिध है नागा खासी और गारो पहारियां इस्तिते यह इस्तिते पुरवांचल परवतमाला में किस में पुरवांचल परवतमाला में देख लेजिए पुरवांचल स्रेनी भारत के उत्तर पुरुचेतर में हिमाले तंतर का भाग है यह लद्दाक और कारकोरम स्रिंकला के समान है जो हिमाले तंद्र का भाग है किन्तु हिमाले परवस्रेनी से अलग स्रेनिया है पुरवांचल स्रेनी के अंद्रगत गारो खासी जेंदिया पटकाई और लुसाई पहारियां इस्तित है नेक्स्ट कंचन जंगा राष्टिय पार्क इस्तित है तो कंचन जंगा राष्टिय पार्क इस्तित है सिक्किम में कहां पे सिक्किम में अगला परसने सूरत किस नदी के तर्ट पर इस्तित है तो सूरत इस्तित है तापती नदी के तर्ट पर किस नदी के तर्ट पर इस्तित है तो तापती नदी के तर्ट पर तापती नदी का सम्मद पंजाब से नहीं है तापती नदी का मद पर्देश के बैतुल जिले के मुल्दाई नामकस्तान के पास सत्पूरा सरेनी से निकलती है इसके बेसिन का 79% भाग महाराश्ट में 15% भाग मद्य पर्देश में तथ 6% भाग गुजरात में पड़ता है या नरमदा के समानतर सत्पूरा के दक्षिन से बागा सूरत के निकट खमबात की खारी में किरती है नेक्स्ट अगला प्रस्ण लोनार जिल कहां इस्तित है तो लोनार जिल इस्तित है कहां पर महाराश्ट में उप्सन नमर C राइट हो जाएगा नेक्स्ट 2011 की जन गना के उसर भारत की किस राजे की जन सेंख्या सब से कम है तो सबसे कम जन संख्या वाला राज जी था कौन था सिक्किम आपसे नमर डी राइट हो जाएगा नेक्स्ट देख लिए जी दोजारे गारे की जन गर्ना केमसवर भारत के सिक्किम राजी की जन संख्या छे लाख 7,688 सबसे कम है जबकि किंद्र सासित परदिसरा जो में सबसे कम जन संख्या लक्षदीप का है नेक्स्ट लोक्टक जील इस्तित है तो लोक्टक जील जो या कहां इस्तित है लोक्टक जील मनीपुर में इस्तित है या क्या एक जील है देख लिजे लुक्टक जिल मानी पुराज में अवस्थित है इस पर एक जल बिद्धुत प्रियुजना निर्मान किया गया है अगला प्रस्थ श्रम विभाजन की धारना का समर्थन किसने किया था तो स्रम विभाजन की धारना का समर्थन किया था एडम एसमीथ ने उप्सन नमर सी राइट हो जाएगा नेक्स्ट आध्वनिक अर्ठसास्त्य के जनेक तथा प्रतिस्टित समपताय के पड़नेता एडमसमीथ ने श्रम विभाजन का धारना का समर्थन किया था इस धारना का इस धारना का अनुसर इडिकिसी ब्यक्ति की समपुन प्रकिरिया को एक ही आदमिद्वरन करा कर उसके विभीな च अगला प्रशन है स्वर्ण मुख्यत संबंधित होता है तो स्वर्ण का मुख्यत संबंध है किसे तो अंतराष्टी ये बाजार से आपसे नमबर सी राइट हो जाएगा अगला प्रस्ण है स्वर्निम करांती किसे संबंदित है तो स्वर्निम करांती संबंदित है यहाँ पर दो आंसर हो जाएगा ऑप्सिन नमर बी और सी उद्यान किर्सी और मदमख्षी पालन दोन हो जाएगा एंसर नेक्ष्ट मांग का नियम किस पर अधारित है तो यह अधारित है उपभोकता की प्रात्मिक्ता पर किस पर अधारित होता है मांग का नियम के अनुसारों भोगता किसी बस्तू की आधिक इकाईया कम कीमत पर खरी देगा निम्न में से कौन मलेरिया पैदा करता है तो मलेरिया पैदा करता है प्रोटो जोवा कौन करता है प्रोटो जोवा मलेरिया रोग प्लाजमोडियम गन के प्रोटजोवा परजीवी के माध्यम से फैलता है मुखे तब पांच प्रकार के प्लाजमोडियम परजीवी मनुस्य को प्रभाबित करते हैं जिनमें सरवादिक खतरनाग प्लाजमोडियम फैलसी पेरम माना जाता है कौन मना जाता है फैल सी पेरम नेक्स्ट गातक मलेरिया फैल आने वाला मलेरिया परजीवी कौन है तो गातक मलेरिया फैल आने वाला मलेरिया परजीवी है प्लाजमोडियम फैल सी पेरम ओप्सन नमर बी राइट हो जाएगा नेक्स्ट मलेरिया रोग प्लाजमोडियम गन के प्रजमोनियम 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 प्रजम रोग भी कहा जाता है या माइको बैसलेस लेपरी द्वारा फैलता है नेक्स्ट अगला प्रस्ने पिलिया रोग किसके संक्रमन से होता है तो या होता ही अक्रित के संक्रमन से ऑप्सन नमर बी राइट हो जाएगा पिलिया वाइरस जनित या क्रित का रोग है पिलिया रोग में और उधिर में फीत रंजक की मातरा बढ़ जाने से سैलिस्मिक जिल्ली ततत्व अचा का रंग पीला हो जाता है मुत्र पिले हरासा हो जाता है और फिर उपचार न मिलने पर रोगे की मिर्टू भी हो सकती है नेक्स्ट टाइफाइट बुखार किसके द्वारा होता है तो टाइफाइट बुखार होता है जीवानू के द्वारा टाइफाइट बुखार किसके द्वारा होता है तो जीवानू के द्वारा होता है अप्सन नमर यह राइट हो जाएगा देख लेजिए साल्मोनेला टाइफी बैक्तिरिया द्वारा टाइफाइड रोग उत्पन होता है या जीवानू छोटे आथे में रहता है या मल और मदमक्यू द्वारा फैलता है इसमें रोगी को सिर्दर्द वत तेज पुखार रहता है नेक्स्ट अगला प्रशन है भारत के राष्टी ये प्रानी का बैग्यानी के नाम राष्टी ये प्रानी नहीं होगा यहां पर राष्टी ये जानबर होगा है ना भारत के राष्टी ये पसु का बैग्यानिक नाम क्या है तो भारत के राष्टी पसु का बैग्यानिक नाम है पेंथरा टाइगरिस क्या हो गए पेंथरा टाइगरिस नेक्स्ट पैंतर टाइगरिस को सधारन भासा में बाग कहते है यह एक मांसारी स्तंधारी वर्ग का प्रानी है जो प्राय जंगलों में निवास करता है या बर्ष निसुबातर में भारत के राष्टी यह प्रानी के रूप में जाना जाता है नेक्ष्ट निमलिकित में से कौन सी टरक्त वाला जानवर है तो सी टरक्त वाला जानवर है इसमें आपका सांप हो जाएगा कौन सा ओजाएगा सांप ऑप्सन नंभर सी रिट हो जाएगा देख लीजे मतस्य उभैचर सरप वसरी सिर्फ सीतरकत वाले चन्तु है इनके सरीर तापमान वातावरन के ताप के अनुसार नहीं बदलते है पक्षी पमस्तंधारी वर्ड के अंतरकत आने वाले जन्तु गर्म रखत वाले होते इनके सरीर का तापमान बातबरन के ताप के नुसार बदलता रहता है next टेटनस का कारण है तो टेटनस का क्या कारण है तो टेटनस का कारण है आपका क्लास्ट्री डियम आप्सन नमर ए राइट हो जाएगा देख़ लिजए तेटनेस ट्लास्टिडियम टेटनी के द्वारा परसहरित होता है जो एक जीवान हो है इस लोख के उपचाळे तो डीपी टी का टी का लगवाया चाहता है अगला प्रसन है पक्चियों के बेग्ञानिक अध्यन को क्या कहते हैं तो पक्षियों के बेग्यानिक अध्यान को कहते हैं और नी थो लोजी क्या कहते हैं और डी राइट हो जाएगा और नी थो लोजी देख लेजिए और नी थो लोजी पक्षियों का बेग्यानिक अध्यान निमनो लोजी तलाबो पोखरो जीलो का अध्यान हर्पीटो लोजी उभेचरू एवं सरी स्रीपो का अध्यान और मैला कॉलो जी मिलासका का अध्यान अगला परसन है तीन बीगा कोरिडोर जोड़ता है तो तीन बीगा कोरिडोर जोड़ता है भारत और बंगलादेश को अप्शन नमर डी राइट हो जाएगा देख लिजे तीन बिगा कोरिडर बंगलादेश और भारत को जोड़ता है इसका सम्द भारत के पस्चमी बंगाल राजय बंगलादेश सीमा से सम्दित है इसे सितंबर 2013 में मंगलादेश को लीज पर दे दिया गया जिससे दरा गराम और अंगार पोटा तक पहुँचा जा सकेगा अंधकार में महादूइब किसे कहा जाता है तो अंधकार में महादूइब कहा जाता है अफ्रीका को अफ्रीका महादूइब विस्व का दूसरा सबसे बड़ा छेतरबर के द्रिष्टी से है तथा दूसरा सरबाधिक जन सिंख्या वाला महादूइब है अंतरिक भागो के बारे में पूरी जानकारी का अभाव है साती यहां सिक्चा वजागरुखता की कमी के कारण इस महादूइब को अंधकार में महादूइब भी कहा जाता है स्मॉग एक मिस्रन है श्मॉग किसका मिस्रन है यह है धूम और कोहरे का अगला प्रस्ण है प्रित्वी का सबसे गहरा कर्थ है तो प्रित्वी का सबसे गहरा कर्थ है वो कौन से है वो आपका है मेरियाना गर्थ कौन से है और बी राइट हो जाएगे मेरियाना गर्थ मेरियाना गर्थ या चैलेंजर गर्थ परसांत महासागर में मरियाना पुर्वी भाग पर चाप के आकार में फैला है इसकी उत्पति प्लेटो के छेपन से हुई है इस गर्थ की खोज उनी सौरतालिस में हम एस चेलेंजर नामक जलियान दोरा की गई इसकी अनुमानित गहराई 11,303 मीटर है यह विसु का सबसे गहरा गर्थ है अगला परस्न है सदा बाहर वन कहां पाए जाते हैं तो सदा बाहर वन पाए जाते हैं इंडोनेसिया छेतर में परस्ना नुसर दिये के बिकल्पों में से इंडोनेसिया और ब्राजील में सदा बाहर वन पाए जाते हैं ये दोनों देश भूमदे रेखिए प्रदेश में इस्थित है जहां उच तापमान तथा बर्सा भर बर्स भर बर्सा होती रहती है जिससे सदावाहर बर्सा वनों का विकास होता है ये वन सिमित छेत्रों में मयानमार और स्रिलंका में भी पाये जाते हैं नेक्स्ट आदर्ता मापने के लिए निम्लिकित में से किस उपकरन का प्रियुक किया जाता है तो आदर्ता मापने के लिए किसका प्रियुक किया जाता है तो आदर्ता मापने के लिए किसका प्रियुक किया जाता है तो पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्थिमाल किया जाता ह तो पौधे के किस भाको तो वर्तिका तथा वर्ति काग्र को किसर के रूप में इस्तेबल किया जाता है। पौधे काग्र से प्राप्त किया जाता है। अगला प्राप्त में नर्पुस्प और इस्तिरी पुस्प दोनों को जन देने वाला पादप क्या कहलाता है। उभे लिंगी कौन कहलाता है। उभे लिंगी आप्सन नमर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अप्सन नमर ए नहीं अप्सन नमर सी होगा उभे लिंगा स्रई। नर्पुस्प तथा मादा पुस्प दोनों को जन देने वाला पादक उभे लिंगा स्रई खालाता है। नेक्स्ट अगला प्रस ने एक निवल कितने बिटों के बड़ाबर होता है। एक नीबल होता है, चार बीटों के बराबर याद रहेगा, कई वा रिपिटिट कुस्चन, देख लिजे, चार बीटों को नीबल बोलते हैं, 8 बीट को वाइट कहते हैं, आता एक नीबल बराबर कितना हो जाएगा, 4 बीटों नेक्स्ट, अगला प्रेशन है, CAOCL2 का समाने नाम क्या है CAOCL2 का समाने नाम है bleaching powder क्या नाम है bleaching powder option बी right हो जाएगा देख लिए रासानिक द्रिष्टी से bleaching powder का सुद्र CAOCL2 calcium hypo chloride होता है रोगानू नासी के रूप में जल को सुद्र करने में प्रुक्त किया जाता है bleaching powder का प्रुक्त अगला परसने cement की खोज किस ने की थी cement की खोज कि थी Joseph Aspadin ने option number C right हो जाएगा cement की खोज Joseph Aspadin ने थरस 24 में कि थी इसका रंग British third पर Portland दुईपर उत्खनित पत्थर के समान होने कारून होने ने इसका नाम Portland cement रखा अगला परसने उच्चितम आयतन उर्जाबला तद तो कौन सा है तो उच्चितम आयतन उर्जाबला तद तो है कौन है हीलियम option number B right हो जाएगा संपरित कोस electronic विन्यास के खानों उत्क्रिष्ट गैसों के आयनन विभब भूत उचे होते हैं दिये के विकल्पों में हिलियम का आयनन उर्जाब सबसे अधिक है next stainless steel किसकी मिस्तरधातु है तो stainless steel है इसमें पहाएज आता है chromium, nickel और iron यानन उर्जाब C stainless steel chromium, nickel और iron की मिस्तरधातु है अगला प्रश्ट रसानिक द्रिष्टी से चूने का पानी क्या होता है तो रसानिक द्रिष्टी से चूने का पानी होता है calcium hydroxide रसानिक द्रिष्टी से चूने का पानी को calcium hydroxide कहते हैं जिसका रसानिक सुत्र जिसका रसानिक सुत्र है CAOH के whole twice next ओजोन छिद्र के लिए कौन सब परदूसक जिम्मेदार है तो ओजोन छिद्र के लिए जिम्मेदार परदूसक है CFC chlorofluoro carbon next अगनी सामकों में कौन सी gas निकलती है तो अगनी सामकों में निकलती है carbon dioxide gas next यहां पर इस सरोद में कितने तार होते है तो सरोद में इसमें option के अनुसवर 19 तार होते है वैसे कहा गया कि परंपरिक सरोद में 17 से 25 तार होते है next अंकोरवाट मंदिर कहां इस्तित है अंकोरवाट इस मंदिर इस्तित थै कंबोडिया में option no.C right हो जाएगा अंकोरवाट का मंदिर कंबोडिया में इस्तित थै स्टित्य या इस्थित्य आपका चेन्न्य में केंदरिये वर्ग चम्र अनुसंदान संस्थंचेन्न में स्थित्य या संस्थन् a चम्र पर्संसकरन चम्रे के सागानों कि निर्मान तता डिजाइन में संलेंग है इस स्थियस्थापना 2449 को की गयी थी next अगला प्रसे सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का क्या नाम है तो सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का नाम है प्लेंग इट माई वे नेक्स्ट Wal Street किसका नाम है तो Wal Street यहां पर किसका नाम है तो यह नाम है New York Stock Exchange को क्या कहा जाता है Wal Street कहा जाता है देखे लिजे वालेश्टीट एक मार्ग है जो लोवर मैनहेटन न्यूवर्क सिटी यूएसे में है ये न्यूवर्क स्टॉक एक्सचेंज का ग्री है जो अपनी सुचीबत कंपनियों के बाजार के पुंजी करन के अधार पर दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज रॉक गार्डन के नाम से भी चाना जाते है अंतरराश्टिय सरम संगठन का मुख्याले का इस्दी थे जिनेवा बडि हो जाएगा सुक्त राश्टन की एक एजनसी के रूप में कारेदत अंतराश्टी सर्म संगठन का मुख्याल जेनेवा युएने की 193 सदस्य देशों में 185 संगठन की सदस्य हैं इसकी अस्तापन उनिश में हुई थी अगला प्रशनी इंडिका का लेखक कौन है तो इंडिका का लेखक है मेगा स्थिनीच कौन है मेगा स्थिनीच अगला परसिद उपन्यास कार उपन्यास दग गाइड किसने लिखा है तब परसिद उपन्यास दग गाइड लिखा है किसने आरके नरायने परसिद वपरन्यास दगएट की एजना आरके नरहने अंगलिये भास समय की जो बर्स उनीस सो अंधावन में क्या हुआ था में था next, कुचीपूरी निर्थ नाटक किसरा जिसे संबंदित है तब कुचीपूरी निर्थ नाटक का किसरा जिसे संबंदित, option number A हो जाएगा, B किसे संबंदे तो आन्द प्रदेश से, कुचिपूरी आन्द्रदेश का एक गाउं है जिसके नाम पर एक ON्रित्य का नाम रखा गया है कुचिपूरी को उसके बर्तमान सुरोप में लाने की स्रीव बिदानतम लक्षट्मिनारायन सास्तरी बिदानतम सत्तिनारायन सरमा को जाता है इसके नर्तक बेमपती सत्यनारायनम यामनी कृष्ण मूर्थी चीता करन मूर्थी आदी है नेक्स्ट रंजी ट्रोफी किस से संबंदी थै तो रंजी ट्रोफी का संबंद है किर्केट से अफसन नमर सी राइट हो जाएगा रंजी ट्रोफी क्रिकेट से संबन्दित है या परतियोगता भारत में बर्स 1934-1935 जित होती जा रही है तीन से साथ फरवरी दोरे उनिसके मन्द विदर्व क्रिकेट एसोसेशन से स्टेडियम नागपूर में रंजी ट्रोफी का 85 सेंसकरन संपन हुआ बिदर में दिली कोहरा का लगतार दूसरी बार है खिताब जीत लिया है नेक्स्ट रोवर्स कप ने मले खित में से किस खिल से संबन्दीत है तो रोवर्स कप का संबन्द है किस संबन्दीत है तो रोवर्स कप का संबन्द है फुटबॉल से अप्सन नमबर ए राइट हो जाएगा देख लिजे रोवर्स कप फुटबॉल खेल से संबन दिता है 1891 में प्राग्रम रोवर्स कप विश्व की दूसरी प्राचिंतम फुटबॉल परतियोगता है जबकि डूरंड कप विश्व के पहली फुटबॉल परतियोगता है 1923 में मोहन बगान रोवर्स कप खेलने वाली पहली भारतिय टीम बनी थी 2000 से 2001 में आखरी बारिया प्रतियोगता आजोती हुई थी जिसे मोहन बगान ने चर्चित ब्रेदर्स को 2-0 से प्राजित कर जीत लिया था वेश्टर्ण इंडिया फुटबॉल एसोसियेशन ये टूर्णामेंट पुना सुरू कराने तुप प्रयासरत है next CD right किसका एसक है CD right एसक है किसका iron का लोहा का अगला प्रशन है Brown air सब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है तो brown air सब्द का प्रयोग किया जाता है किसके लिए तो इसमें हो जाएगा option number C प्रकास रसाइनिक धूवा के लिए next ब्राउन एर सब्द का प्रकास रसानिक धूवा के लिए किया जाता है प्रकास रसानिक धूवा वायू परदूसको और सुर्य के प्रकास की किरिया से उत्पन होता है इसके परमुक संगटक गैसो हैड्रो कार्बन नैट्रोजन आक्साइड तथा पैरोक्सी एसीटिक नैट्र है नेक्स्ट जल में कठोरता किसकी उपस्ति के कारण आ जाती है तो जल में कठोरता आ जाती है किसके कारण तो ही आ जाती है option number आपका हो जाएगा option number C हो जाएगा calcium तथा magnesium के chloride तथा sulphate के कारण next देख लिजे जिस जल में साबून घुलने या जाग देता है उसे मिर्दू जल कहते हैं तथा जिसमें साबून नहीं घुलता अतवा जाग नहीं देता है उसे कठोड जल कहते हैं जल की कठोड़ता उसमें calcium तथा magnesium के bicarbonate sulphate chloride आदी के असुदियों के गूल जाने कारण होती है कठोड जल से calcium और magnesium निकालने की पर क्रिया को जल मिर्दू करन कहते हैं अगला परस ने जल की कठोड़ता दूर करने की क्रिया को क्या कहते हैं मिर्दू करन उसन नमर सी राइट हो जाएगा next अगला परस ने किस लोहे एसक में 72% लोहा होता है तो 72% लोहा किस में होता है तो होता है मैगनेटाइट मे, 75% होता है देख लीजे हैं यहांपे detail, भी भी लोह एसको कोई लोह परती सत हेमेटाइट में 70%, मैगनेटाइट में 72%, लीमोनाइट में 50-66% और सीडे राइट में 48%, इसलिए सबसे अच्छा कौन माना जाता है हेमेटाइट, नेक्स्ट, निमन में से किसको भूरा कोईला कहा जाता है, तो भूरा कोईला किसे कहा जाता है, तो भूरा कोईला कहा जाता है, लिग नाइट को option नमर D आपका right हो जाएगा next देखिए कोईले की गुर्णबक्ता की निर्धारिन जिसमें निहित कारवन के अनुपात पर निर्भर करता है भूगर में तभी बन स्पती दवाब यह उमताप के कारण पाले pit कोईला यानि 40% से कम कारवन के निर्भर होता है उसके उपरान ते लिगनाइट कोईला 40 से 55 तक कारवन B2 मिनस 55 to 80 ततफ़ चास सरभत्तम कोटी के कारवन इंतरा साइड 82 95 % इसमें कारवन के मातरा होता है के निर्भर होता है लिगनाइट को भूरा कोईला भी कहा जाता है next लोहे का सुधतम रूप कौन सा है तो लोहे का सुधतम रूप है पिटवा लोहा option number D राइट हो जाएगा देख लिजे लोहे का सबसे सुधवानिजिक रूप पिटवा लोहा है पिटवा लोहा लोहे का सबसे सुधा IS का है इसमें Carbon کی मातर hill भी कम होता है Carbon की मातर लए 0.04 to 0.08% होता है Nest अगला Hebrew है तो Mercury एक द्रबधात्य है कौनसा इत्रबध्य हक्से अगला box में सीसा का सबसे महत्पुन इस कौनसा है तो सीशा का सबसे महत्पुन इस का सबसे महत्पून इस कि गेड़े miss क्लीन है पाई जाने वाले धातु है इसका अयस्क कालवे राइट जथा सिल्वे नाइट है जब कि अल्मुनियम का प्रमुकायस्क बॉकसाइड, क्रायोलाइट, डायासपोर, सीसा का गैलेना, सीरुसाइट, एंगले साइट और मेटलुक काइट इत्यादी है अगला प्रस्ण निम्रीखित में से कौन सी धातु स्वतनत रवस्ता में पाई जाते हैं स्वतनत रवस्ता में पाई जाने वाले धातु है, सोना ओप्सन नमर बी राइट हो जाएगा सोना मुक्त बस्ताएं पाई जाने वाली धातु है इसका एस्क कालवे राइट त्रथा सिल्वे नाइट है जबकि एलमुनियम का प्रमुका एस्क वॉकसाइट, क्रायूलेट, डैसपोर, सिसागेलेन, सिल्वेट और एंगलेसेट, मेडलोक का इत्यादी है नेक्स्ट अगला प्रस्ने लेंबर्ड नियम किसे संबंधित है तो लेंबर्ड नियम संबंधित है प्रदिप्ती से किसे प्रदिप्ती से देख लिए लेंबर्ड का कोज्या नियम प्रकास की प्रदिप्ती से संबंधित है प्रकास की में लेंबर्ड को कोज्या नियम के अन के बीच के कोन को कोज्या के समान उपाती होता है नेक्स्ट प्रकास संसलेशन परकिरिया में परिवर्तन नहित है तो प्रकास संसलेशन परकिरिया में परिवर्तन किस्म है तो स्वर उर्जा से रसायनिक उर्जा में अप्स नमर सी राइट हो जाएगा नेक्स्ट देख लीज आको रसानी कुरता में परिवर्थित करने के रिए आको प्रकास संसे लेशन कहते हैं इसके अंतरगत पौधे अपने हरे रंग वाले अंगो जैसे पत्ती द्वारा सुर्ज के प्रकास को उपस्तिती में वाई उसी कर्वन डेक सेट तथा भूमी से जल लाकर जेटिल कर्वनि गैस बाहर निकालते हैं अगला प्रसन देलकित में से कौन व्यक्ति है जिसे भारति मिसाईल पुरद्योगी की का पिता कहा जाते, भारती मिसाइल प्रद्योगी की का पिता कहा जाते डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को अगला प्रस्ने दूद को मतने से क्रीम को अलग हो जाने के कारण क्या कारण है तो इसका कारण अब किंदरी बल उप्सन नमर सी आपका राइट हो जाएगा अगला प्रस्ने सावन के बुलबुले पर स्वेथ प्रकास डालने से रंग दिखाई देते हैं इसका कारण क्या है तो इसका कारण क्या है तो इसका कारण है ब्यतिक करण ओप्सन नमर सी राइट हो जाएगा सावन के बुलबुलो पर स्वेत प्रकास डालने से रंगोत के दिखाई देने के पीछे ब्यतिकरन से धानत है जल स्वेत प्रकास की किरने सावन के बुलबुलो पर पड़ती है तो उनकी बाहरी और भीतरी दोनुस सथों से किरने अपवर्तित, प्रावर्तित होकर प्रेक्षक की आँखों की और लोटती है दोनों सतों से आखों तक पहुचने वाले प्रकास के तरंग समोहों के कलाउंस मैं सुच्छम अंतर होने कारण ब्यती करन होता है जिसके फिलस्विफर रंग दिखाई देता है नेक्स्ट अगला परस्ट ने दूद को मतने से क्रीम अलग हो जाने का क्या कारण है तो यह कारण अब केंद्री बल अगला परस्ट जब पानी जम जाता है तो उसका घंत क्या हो जाता है तो घनत क्या हो जाता है घट जाता है नेक्स्ट देख लिजे पानी को जब ठंडा किया जाता है तो चार डिगरी सिल्सेस तक तक तापमान पहुझने पर इसका आयतन घटता जाता है और इस तापमान पर जल अपने घनत क्या देखता मान पर होता है लेकिन जब जल क और यह खटा है तो इसका अधर बढ़ता है और घनत तो क्या होता है घनत जाता है, इनका क्या होता है उच्छतम प्रति रोगता नियूंतम गलनांक और राइट हो जाएगा एक फ्यूजदार में उच्छत प्रति रोगता नियूंतम गलनांक होना चाहिए फ्यूजदार का उपयोग विद्दूत परिपत के लगुपतिक होने की दसा में होता है ताकि परिपत में आग लगने से बचाया जा सके परिपत के लगू परिपतिक होने पर परिपत से उच्छ धारा परवाहित होती है और फ्यूचतार का परतिरोध यदि अधिक होगा तक गलनांक नियुन्तम होगा तो सिगर्टा से गर्म होकर या पिघल जाएगा और परिपत कट जाने से धारा परवाहित तुरंत क्या हो जाएगा रुख जाएगा अगला परसने यूरेनियम विखंडन की सत्त प्रकिरिया को जारी रखने में किस गन की जरूरत होती है इसमें जरूरत हो थी neutron की option number C राइट हो जाएगा Uranium विखंडन की प्रकिरिया में Uranium 235 प्रमानों पर neutron की बंबारी की जाती है जिसे उसका नाभिक लगवो दो समान भागों में तूट जाता है साथी इस प्रकिरिया में 2 या 3 neutron विमोचित होते है यह neutron और uranium 235 प्रमानों पर नाभिक को तारे कर उड़ जा और neutron भी मोचित करते है यह प्रकिरिया इसी प्रकार चलती रहती है अगला प्रस्ण फ्यूज की सिदान पर कारे करता है तो फ्यूज की सिदान पर करता है तो बिदुद उसमें प्रभाव option number D right हो जाएगा next पुंजी वादी अर्थ विवस्ता में कीमत निर्दारित किस के द्वारा की जाती है यह की जाती है मांग और पूर्ती के द्वारा option number E right हो जाएगा स्रम भी भाजन की धारना का समर्थन किस ने किया था तो यह किया था किष्णे किया था यह 오늘 याM Smith is next आध्वनिक अर्थसासต के जरंग तथा परतिषटे संपरदाय के प्रनीता एड़म स्मित ने श्रंबी भाजन की धार्णा का समर्थन किया था इस धार्णा के अनुसार यदि किसी कारे की शंपुन प्रकिरिया को एक ही आदमी द्वारा ना करा कर उसके विभिन चरनों के भिन भिन लोगों से पूरा कराने की प्रकिरिया को इस रमबी भाजन कहते हैं अगला प्रश्ण है श्वर्न मुक्यत संबंदित है तश्वन का संबंद है अंतराश्टी भजार से नेक्ष्ट यह question पहले ही complete हो चुका है अगला प्रश्ण विश्व में उन का सबसे बड़ा उत्पादक देस कौन है तो उन का जो सबसे बड़ा उत्पादक देसे विश्व में वह है आपका option number B हो जाएगा चीन नेक्ष्ट अगला प्रश्ण यूरेनेस के कितने उपकर है तो यूरेनेस के कोल उपकर है 27 याद रखेंगा कितना है 27 नेक्ष्ट यहाँ पर देख लिजिए गरा और उनके उपकरा की संख्य निम्तम नभीनतम आकरो के नुसार यह है बुद का जीरो सुक्र का जीरो प्रित्वी का एक मंगल का दो ब्रसपती का 79 सनी का 62 अरून का 27 और वरून का 14 नेक्ष्ट हावा के तेजबेग से बने रितीले टीलो को क्या कहते है ते रितीले टीलो को कहते है मरू टिब्बा यानि ज्यून अप्सन नबर सी राइट हो जाएगा अगला प्रस्ट निंभारत का जीम मंडली जर्व नंद डिवी यूनस को किस राज हमें इस्तित है तो पूलना डिवी यूनस को इस्तित है उत्रखंड राजें और शें आप्स užवान राईट हो जाएगा अगला प्रश्ट ने किस नगर को भारत की सिलिकॉन घाटी कहा जाता है तो भारत की जो सिलिकॉन घाटी कहा जाता है वो कहा जाता है बैंगलोरू को किसे बैंगलोरू को नेक्स्ट यहाँ पर देख लिए सिंगतराज अमेरिका में उत्तरी कलिफोर्निया के सैन फ्रांसेस को खारी चेतर का दक्षिनी भाग सिलिकॉन वैली के नाम से परसिद्ध है आरंबिया पर भारी संख्या में सिलिकॉन के एक क्रित परिपत चीप बनाने वाली कंपनियों का रनिया नाम मिला इस अंदर में भारत में सिलिकॉन वैली बैंगलोडू को कहा जाता है नेक्स्ट यह होई गए भारत में सिलिकॉन वैली इस्तित है तो बैंगलोडू में कुंकन तट भारत के पस्चमी तट का परबतिय अनुहाग है कुंकन से महाराश और गुवा के तट ये जिले आते हैं कुंकन तट की सीमा दमन से गुवा तक विस्तित है नेक्स्ट अगला प्रस्चमी की ओर बहती है तता अरब सागर में मिलती है या कौन सी नदी है ते अफसन के अनुसार या नदी हो जाएगी नर्मदा नदी निक्स्ट नर्मदा नदी पस्चम की और बहती है तता अरब सागर में गिरती है नर्मदा नदी अमरकंटक पहारी से निकलती है अन्य नदिया तता गंगा महानदी और गोदावरी पुर्व की और बहती हुए बंगल की खारी में गिरती है केरल के तट को क्या कहा जाता है केरल के तट को कहा जाता है मालावार तट option number B राइट हो जाएगा आन्ध फरदेश और तमिलनाडु के ततीय भुभा को कोरो मंडल तट कहते हैं जबकि पच्ची में केरल के तट को मालावार तट कहते हैं अगला प्रश्ण है अन्नामूदी सीकर की यहां इस्तित है तो अन्नामूदी सीकर इस्तित निलगिरी पहारिया में कहां पे इस्तित निलगिरी पहारिया में देख लिजे प्राइदुपिय भारत अथवा दक्चिन भारत की उच्तब परबत चोटी अन्नामुदी है जिसकी उचाई 2695 मिटर है यह निलगरी के दक्चिन में अन्नामलाई पहारी में इस्तित है डोड़ा बेटा ऐसी दूसरी उची चोटी है इसकी उचाई 2637 मिटर है य गाट को सयाद्री भी कहा जाता है यानि क्या हो जाएगा आपका यहां पर नेक्स्ट मानस पसुबिहर किस राजी में इस्तित है तो मानस पसुबिहर असम में इस्तित है नेक्स्ट यहां पर देख लिजे रंतम भौर राजस्थान राजी में वस्तित है जबकि और करनाटक में मानस असमें और सिमली पाल उडिसा में इस्तित सभी इंपोर्टेंट है अगला प्रस्ट ने भिलाई इसपात सहयंत्र का निर्मान किसके सहयोग से किया गया था तो भिलाई इसपात सहयंत्र का निर्मान किया गया था किसके सोवियत संग के सहयोग से किसके सहय स्थाफित किया गया यह संत दुर्ग जिले 36 गड़ में कलकत्ता मुंबे रेलमार पर इस्तित है यह कच्छामाल लोयस्क डली राजहरा खदानों से कोईला कुरवा बोकारो करगली जरिया चेतरों से चुना पत्र नंदनी खदानों से मैगनीज बालागार तता बंडारा चेत से तथा बिद्दूत कौरवा तापिय सक्तिगरी से प्राप्त करता है अगला परस्ट ने सुनदरी ब्रिक्स निम लखेत में से किस की एक विसेस परकार की बनसपती है तो सुनदरी ब्रिक्स जो है वह ज्वारिये बन से सम्भंधित है नेक्स्ट जुआड़ी बनस्पती मुकतब भारत के पुर्वी तटी चेतर मिलती है पुर्वी तटी चेतर गंगा गोदाबरी कृष्णा आदी के निम्न डिल्टाई भाग में उच समुदरी जुआड़ का पानी जम हो जाता है इस पानी से यहां की भूमी दलदली हो जाती है बंगाल का सुंदर्वन, जुआरी बनस्पती का प्रमुदारन, मैंग्रोब और सुंदरी ब्रिक्च पर मुखे जौला मुखे ब्रिक्च है नेक्स्ट अगला प्रश्ण है किशन गंगा परियोजना भारत अथा किसके बीच में है बीवाद भारत अथा पकिस्तान के बीच में यह बीवाद है देख लिजे किसन गंगा परियोजना जम्मु कस्मिराज में बांदीपूरा के निकट गुरेज घाटी जहलम की साहिक नदी किसन गंगा पर अवस्तित है इस परियोजना पर पकिस्तान द्वारा अपत्ति उठाई जाती रही है पकिस्तान द्वारा किसन गंगा परियोजना को बर्च में परस्तुत किया गया था निमलेखेद में से किसको भारत में नगदी फसल माना जाता है तो ऑप्सन के अनुसार इसमें भारत में नगदी फसल माना जाता है प्याज को अगला प्रशने भारत में लोकसभा के अधिक्तम सीटे निर्धारीत है कितना पांसो बावन लोकसभा संसत का निचला सदन है इसके सदस्यों कि अधिक्तम निर्धारी संग्या पांसो बावन जिसमें 530 राज्य परती निदी रहेंगे 20 सदस सकेंद सासित परदेशों का परदे निदी तोर करते हैं और 2 सदस एंगलो इंडियन समधाय से राश्टपती द्वारख्या किया जाता है मनुनित किया जाता है अगला परश्टपती अध्यादेश कितनी अब्धी के लिए लागू रहता है तो राश्टपती का अध्यादेश 6 मा तक के लिए लागू रहता है निम्न में से कौन एक राजनितिक अधिकार है तो इसमें आपको बता दू कि राजनितिक अधिकार है आपका मतदान का अधिकार भारत में बियस्क मतदान का अधिकार अधिकार अपनाई गई जिसके तहट 18 वरसे अधिकाईों के सभी नागरिकों को अपने जन परतिनिदियों को चुलने का वैदानिक अधिकार प्राप्त है अनुकूल चंद परदान बनाम भारत संग के बाद 1997 में सर्वो चिनेले में मतदान करने के अधिकार को मौलिक अधिकार नहीं बल्कि बिधान सरकर अब्यारोपित सिमाओ के अधिन बैधानिक अधिकार माना है मत देने के अधिकार को राजनितिक अधिकार भी माना जाता है क्योंकि इसका प्रयोग ब्यस्क मत आती मत दाता द्वारा अपनी राजनितिक इच्छा पुरती है तो किया जाता है सेम कुछन है मत देने के अधिकार किसको टिसे संब्दे दे तो किसे समद्धे तराजनितिक अधिकार से मनुस एक समाजिक प्रानी है या कथन किसका था या कथन था अरस्तू का किसका था अरस्तू का उफसे नमर भी राइट हो जाएगा अगला प्रशने भारतिय सम्विधान के अनुसार निम्न में से कौन सा मुल अधिकार नहीं है तो यहां पर सूचना का अधिकार मुल अधिकार नहीं है अगला प्रशने भारत में सोतंतरता के बाद कितनी वाराष्टी अपात का लागू हो चुकी है तो भारत में सोतंतरता के बाद बरस 1971 में आगुसीत यम तीसरा आंत्री कसांती के अधार पर बरस 1975 में की गई थी ध्यातब में एकी कूल समिधान के अंचे 352 के आंत्री कसांती के अस्थान पर चोबाल इसमें समिधान 1778 से ससस्तर बिद्रों का परतियस्थापित किया गया है Next अगला परस निमलेकित में से कौन भारत में बिद्या पातकाल की गोशना करता है तो बिद्या पातकाल की गोशना कौन करेगा तो भारत के राष्टपती Next राष्टपती अनुचे 360 के ताथ आर्थिक संगड की स्थिति में बिद्या पातकाल की गोशना कर सकता है पहले चरन में वो दुभोशना दूमास तक का परवरतन में रहती है यदि संसेत के दोनों सदनों से संगलबोद और इसका अनुमोदन हो जाता है तो वो अनिशित काल तक बनी रह सकती है अर्था जब तक वापस न ली जाए तब तक भारती संबिधान का कौन सा अनुचेद असपरस्यत का उनुमोदन करता है तो वे करता है अनुचेद 17 किस अनुचेद का उप्योग करके भारत के राष्टपती बितिया पातकाल की गोशना कर सकता है तो अनुछे 360 का प्योंग कर पितिया पातकल की घोशना कर सकता है अगला परस्ण है कि डिमोक्रेसी सब्द किस भासा से लिया गया है यह लिया गया है ग्रिक भासा से उप्शन नमरी राइट हो जाएगा अगला परस्ण है आदरस बात का जनक किसे माना जाता है तो आदर्स वाद का जनक किसे माना जाता है प्लेटो को ओप्सन अबरे राइट हो जाएगा देख लीजे आदर्स वाद का जनक युरानी दार्शनिक राजनितिक चिंतक प्लेटो को माना जाता है प्लेटों ने अपनी परसित पुस्तक रिपब्लिकन आदरस राजे का चितरन की आई सी सिदान पर चर्मोत कर सहीगल की विचारधारा में देखने को मिलता है अगला प्रशने मुस्लिम लिखे अस्ताफना किस वर्स होई थी अगला प्रशन है निम्न में से कौन दीने इलाही का सद से बना था दीने इलाही का पर्थम सद से बने वाला था राजा बिरवल कौन था राजा बिरवल ओप्सन मेरे राइट हो जाएगा दीने इलाही नामा के एक नया धर्म अकवर द्वारा सुरू किया गया था इसका पर्थमनुयाई बिरवल था सभी धर्मों के सारांस ग्रा के रूप में अकवर द्वारा पंद्रसु बेरासी में दीने इलाही देवी एके सुरबात का परवर्थर किया गया अबूल फजल इसका परधान पुरोहीद था अगला परसने निमलिखेद में सुगा के लिए रानी कौन थी इसने दिल्ली पर सासन किया तो के लिए रानी कौन थी रजिया सुल्टान अप्सन नमरी राइट हो जाएगा रजिया सुल्तान गुलाम बंस की सासिका थी वो उत्तर भारत की पर्था मुस्लिम सासिका थी वो इल्टुत मिस्की पुत्री थी रजिया परदा पर्था त्याकर पोर्सो के तरह चुंगाईबं कुला पहन कर अलदरवार में खुले मुँ से जाती थी उन्होंने 1276 से 40 तक इसके सासन किया अगला है यंग इंडिया और हरिजन्स का संपादक कौन थे तो वो थे महातमा गांदे ओप्सन नंबर सी राइट हो जाएगा अगला प्रश्ण अकबर के दरवार में सबसे परसित संगितकार तानसेन का मुलनाम क्या था तानसेन का मुलनाम था रामतनू पांडे ओप्सन नंबर सी अकबर के दरवार में सबसे परसित संगितकार तानसेन संबध हिंदू गाडे ब्रहमन परिवार से था तानसेन की पितन का नाम मुंकु द पांडे था इनका गाउम मध्य परदेश के गुवालियर जीले में था तानसेन की बचामन का नाम रामतनू पांडे था गांदी जी द्वारा सथ राशन नि Fourth Day समपाद समाचार पत्र का नाम क्या था तो समाचार पत्र का नाम क्या था यह नाम था यंग इंडिया क्या नाम था यंग इंडिया उप्षिन अबर डी राइट हो जाएगा अगला प्रशन भारती राष्टी कॉंग्रेस के पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे तो पहला अंग्रेज अध्यक्षते जोर्ज यूले ओप्सन बरही राइट हो जाएगा कॉंग्रेस चार अधिवेशन अटारस अठासी उत्तर पस्चमी प्रांत की राजधानी इलाहबाद में हुआ था इसकी अध्यक्षता जोर्ज यूले द्वार की गई थी जो भारती रैष्टी कोंगर के पाले अंग्रेज अध्यक्ष थे नेक्स्ट तू डर्मल किस मुगल सासक के परसिते राजस मंतरी था टूडलमल जिसका था अकबर के राजस मंतरी था नेक्स्ट अच्ट नेक्स्ट पूना सम्झ वता महत्मा गंधी और किस के बीच में वाता पूना सम्झन अमात्मा गंधी और भीमीव अंविट करके महध हुआ पूना समिज़ को अनुरा Looks ताक्षर की ये गये थे 24 सितंबर 1932 को हस्ताक्षरित इस समझोते में दलित बर्गों के लिए प्रिथक निर्वाचन मेंडल के स्थान पर समाने वर्ग के ताथ इस CTR अक्षित करने की विवास्ता की गई थी नेक्स्ट अगला प्रस्ण अकबर का प्रसित राजस सुमंत्री कौन था तो वो था कौन था टो डर्मल ये तो हो गया है यह भी कंप्लिट हो गया अगला प्रश्ण है दिल्ली सल्तनत का अंतिम बंस क्या था दिल्ली सल्तनत का अंतिम बंस था आपका कौन था लोधी बंस ऑप्सन नमर डी राइट हो जाएगा अगला प्रश्णल लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन थे तर लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक थे अरविंद खोस ऑप्सन नमर सी राइट हो जाएगा अगला है लाला लाजपतराई किसके बिरुद परदर्शन कर रहे थे जब वो पुलिस की निर्शंस्ता का सिकार हुए तो वे कर रहे थे साइमन कमिशन का बिरुद कर रहे थे देख लिजे लाला लजपतराय वर्स में साइमन कमिसिन की व्रोद पर दैसन करते समय पुलिस की निरसंसता कसी कार हुए थे अगला है निम्न में से किस सासक ने जजी आकर समाप्त कर दिया था किस ने अकबर ने देख लिजे इसका डेटेल मुगल समराट अकबर ने 1564 में जजिया कर समाप्त कर दिया था अकबर ने 1562 में दास पर्था था था 15330 में तिरसे यातरा कर लेना भी बंद कर दिया था 1689 में मुगल समराट और अरंगजेव ने जजिया कर लेना पुरह प्रारम कर दिया था अगला प्रसने जालिया वालबाग हादसे से कौन सा बिर्गेडियर संबंदी था वो था जनरल डायर कौन संबंदी था जनरल डायर जालिया वालबाग हादसे से बिर्गेडियर जनरल डायर संबंद था 13 अप्रेल 19 को बैसाखी के दिन अमरिस सर के जालिया वाला भाग में कत्रित निहत्थी भीर पर बिर्गेडियो जनरल एरेगिन लेंड एड़ड हैरी डायरक के आदिस पर गोलियां चलाई गई थी अगला प्रेशन लेडी बिद्दल लेंब के नाम से कौन बिख्यात है तो लेडी बिद्दल लेंब के नाम से बिख्यात है फ्लोरेंस नाइटिंगल आप्सन नमर बी राइट लेडी बिद्दल लेंब के नाम से फ्लोरेंस नाइटिंगल बिख्यात है वह क्रीमिया की उद में गायल सैनकों की सेवा है अंगरिद प्रियाज करने वाली परसिद अंगरेज परिचारिका थी अगला है नरम दल एवां गरम दल के बीच भूट कहां किस परस में परी थी यह परी थी 1907 में कॉंगरेस के सूरत अधिवेशन में अगला परशन है और आज का लास्ट कोश्चन है सिमान्त गांधी किसका उपनाम था सिमान्त गांधी उपनाम था खान अब्दुल गफार खान का देख लिए इसका डिटेल सबने अब ज्यान दोलन के तौरान उत्तर पस्ची में सिमान्त परांथ में सक्रिय भूं करने भाने वाले खान अब्दुल गफार खान को Frontier गांदी अत्वा सिमानत गांदी कहा जाता है इन्हें बरस 1987 में भारत रतिन के उपादी से समानित किया गया तो यह very very important class मापत हुआ अगर आपको हमारे class पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सिख जियेस अकेडमी को जरूर सबस्क्राइब कर लीजिए चलिए मिलते हैं अगले class में तब तक लिए 6 हिंद